क्या आप जानते हैं कि एक छोटी सी लकडी आपकी कई बड़ी बिमारियों का खात्मा बड़ी आसानी से तर सकती है। अगर आप इसका इस्टमाल अपने जीवन में करते हैं तो जोडों के दर्द, मदुमे, रक्षाप तथा गठिया सहित दरजनों समस्याओं से खुद्रती तौर पर छुटकारा पा सकते हैं। दरसल विजैसार नामक एक पेड़ होता है जिसकी लकड़ियों में कई रोगों से लड़ने वाले औशदिय अगुन पाया जाते हैं। जिस प्रकार तांबे के जग का उपियोग पानी पीने के लिए उत्तम माना जाता है। ठीक उसी प्रकार विजैसार पेड़ की लकड़ियों से बने गलास तथा कब से पानी का सेवन सौस्ट वर्धक माना जाता है। चालिस वर्षों से पतांजली में कारे कर रहे आयरवेदा चारियों की माने को भारत नेपाल और श्रिलंका में पाई जाने वाली विजैशार की लकड़ी बेहद ही औशदिय गुनों से भरी होती है। इन से बने बरतनों में पानी पीने से आपकी कई समस्याएं दूर हो सकती है। इसका इस्तमाल कुछ इस तरीके से करना है। इस लकड़ी से बने बरतन में रात भर पानी रखें और सुभा खाली पेट पिए। इससे आपका शुगर लेवल कंट्रोल रहेगा। डाइबिटीज के मरीजों के लिए भी इस बरतन से पानी पीना पेहत फायदेमन्द होता है। ठीक इसी प्रकार हटबियों के कमजोर होने की वज़व से कई लोगों को गठिया और चोडों के दर्द की समस्या हो जाती है। जिसे अर्थराइटिस भी कहते हैं। ऐसे में इस लकडी के बरतन या सीधे लकडी को पानी में भीगो कर वो पानी पीने से शरीर में यूरिक एसिट कम होता है तथा रोग में रहत मिलती है। ठीक इसी प्रकार इस लकडी से बने बरतन में पानी पीने से ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल लहता है। इससे आप उच्छ रक्तिचाप की समस्या से बचे रह सकते हैं इतना ही नहीं यदि आप इस खास लकडी से बने बरतन में पानी पीते हैं तो फिर शरीर तथा हाथ पैर में कमपन जैसी समस्या भी दूर रहती है साथ ही शरीर में जमा एक्स्ट्रा फैट कम होता है जिससे आपका मोटापा कुछी समय में कम होने लगता है और आपके वजन में भी कमी आती है तो उमीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी